नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज साल का पहला जनता दरबार लगाया। वहीं आपको बता दूं कि काफी तादाद में फरियादी अपने फरियादों को लेकर नीतीश कुमार के जनता दरबार में पहुंचे। आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं कि किस तरीके से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उन फरियादों की बातें सुने हैं और वहीं ऑन the spot उन्होंने उनकी समस्याओं का हल कराने का भी निर्देश दे दिया है। बाकी सब कुछ आपको इस वीडियो में विस्तार से बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वर्ष के नए साल में आज पहला जनता दरबार लगाए, जिसमें लोगों की शिकायत सुने और ऑन the spot उनकी समस्याओं को दूर करने के लिए अधिकारियों को निर्देश दे दिए। जनता दरबार में तय विभागों की समस्या ली गई। वहीं जनता दरबार में संबंधित विभाग के सभी मंत्री और सभी आला अधिकारी भी मौजूद रहे। वहीं कैबिनेट विभाग की ओर से संबंधित सभी विभाग को तैयारी करने का निर्देश दिया गया है। ऐसे में आज नए साल का दूसरा सोमवार है, लेकिन पहले सोमवार को 1 जनवरी होने के कारण जनता दरबार का आयोजन नहीं हुआ था। 8 जनवरी को मुख्यमंत्री साल का पहला कैबिनेट की बैठक भी करने जा रहे हैं। वहीं आज सुबह उन्होंने जनता दरबार भी लगाया और जिसमें काफी तादाद में फरियादी अपनी समस्याओं को लेकर पहुंचे। शाम 4 बजे से मुख्य सचिवालय के कैबिनेट हॉल में बैठक होगी, जिसमें कई एजेंट पर मुहर लगा सकती है। साल का पहला कैबिनेट होने के कारण मुख्यमंत्री कोई बड़ा फैसला भी ले सकते हैं, जिस पर सबकी नजर रहेगी। खासकर महागठबंधन की सरकार ने 10 लाख नौकरी, 10 लाख रोजगार देने का वादा किया है। स्वास्थ्य और अन्य विभाग में अभी बड़े पैमाने पर बहाली होने की बात सरकार की ओर से की जा रही है। इससे पहले 26 दिसंबर को कैबिनेट की बैठक हुई थी, जो 2023 का अंतिम कैबिनेट था। वहीं अब नए साल में 2 सप्ताह बाद कैबिनेट की बैठक होने जा रही है और आज वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने साल का पहला जनता दरबार भी लगाया, जिसमें काफी तादाद में लोग पहुंचे, कई सारे फरियादी पहुंचे और उन लोगों ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सामने अपनी सारी समस्याओं को रखा और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उनकी सारी समस्याओं का समाधान किया। एक बार फिर से बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वर्ष के नए साल में आज पहला जनता दरबार लगाए, जिसमें लोगों की शिकायत सुने और ऑन the spot उनकी समस्याओं को दूर करने के लिए अधिकारियों को निर्देश दे दिए। जनता दरबार में तय विभागों की समस्याएं ली गई। वहीं जनता दरबार में संबंधित विभाग के सभी मंत्री और सभी आला अधिकारी भी मौजूद रहे। तो जैसा कि आज महीने का दूसरा सोमवार है और इस साल का सीएम नीतीश का पहला जनता दरबार है। आज स्वास्थ्य, शिक्षा, समाज कल्याण, पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण, अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण, विज्ञान एवं प्रावैधिकी, सूचना प्रावैधिकी, कला संस्कृति एवं युवा, वित्त, श्रम संसाधन और सामान्य प्रशासन विभाग से संबंधित शिकायतों का निपटारा किया गया। तो जैसा कि आपको बता दूं कि आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का साल का पहला जनता दरबार लगा, जिसमें काफी सारे तादाद में लोग मौजूद रहे और लोग अपनी अपनी समस्याओं को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पास पहुंचे, जनता दरबार में पहुंचे। और आपको बता दूं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उन सभी फरियादों की फरियादी को सुने और उन लोगों की समस्याओं का हल करने का निर्देश भी दे दिया है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे ek news24. अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।